नमश्कार दोस्तों दुलसे स्वागत है आपका हमारे चानल में अगर आप भी ये सारी समस्याइं बालों की फेस कर रहे हैं जो आपसे आज मैं शेयर करने वाली हूँ तो मेरा आज का ये रेमेडी एक बार जरूर ट्राय करिएगा अगली बार खुद बखुद ट्राय करने पर मज़वूर हो जाएंगे क्या आपके बाल भी बन्ने बंध हो गए हैं उनकी ग्रोथ ही नहीं हो रही है आप कितनी कुछ चीजें ट्राय करके ठक चुके हैं नए नए शैंपू, नए नए कंडिशनर ट्राय कर चुके हैं लेकिन फिर भी आपकी length as it is है 3-4 महीने में मुश्किल से आपके 1-5 इंच बाल बढ़ते हैं और जो बाल उखते भी हैं वो बहुत ही जादा पतले, बेजान, रूखे सूखे हैं आपके बालों में जान ही नहीं रही, बहुत ही जादा सूखे हो चुके हैं, शाइन नहीं रहा आपके सर में बहुत जादा डांडरफ हो चुका है, आपके बाल पहले से बहुत जादा पतले हो चुके हैं साथ में सफेद भी होने लग गए हैं अगर ये सारी समस्याइं आफ फेस कर रही हैं तो एक बार इसको जरूर ट्राइ करें आपका कितना भी जादा हैरफॉल हो रहा होगा वो भी स्टॉप हो जाएगा क्योंकि कुछ टाइम पहले मेरा भी हैफॉल बहुत जादा हो रहा था और कोई भी ट्रीट्मेंट मैंने किया तो मेरा काम नहीं कर रहा था तो मुझे लगा कि मैं कुछ नया ट्राइ करती हूँ और जैसी मैं इसको ट्राइ कर अपने बालों में तो काफी बहतरीन रिजल्ट है हैफॉल रुग गया है, हैर्स की लेंद बढ़ रही है, डांटरफ जो मेरे जादा हो गया था वो खतम हो गया है एक scalp में आपके कभी आपने notice करावा जड़ों में खुझली से होनी शुरू हो जाती है वो allergy को भी खतम कर देता है, प्लस में आपके बाल जो सफेद हो गया है वो काले होने शुरू हो जाएंगे और future में आपके बाल सफेद नहीं होंगे तो इससे बड़िया चीज हो ही क्या सकती है, बहुत असान ingredient है, सिर्फ तीन चीजे मिलानी है और आपका hair pack ready है, तो definitely इस hair pack को try करिए आप जान लेते हैं इसको बनाना कैसे है, इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक खाली bowl लेना है उसमें आपने अपने बालों की length के according दही add करना है दही में होता है lectic acid जो आपके scalp से जितनी भी allergy problem है उसको खतम करता है आपके dandruff को खतम करता है, आपके बालों को smooth और shiny texture देता है उसके बाद हमने इसमें add करना है आधा नीबू का रस नीबू का रस भी आपके scalp में जितनी भी allergy उसको खतम करके आपके बालों में नई जान लेकर आता है जो आप लोग कहते हैं आपके बालों सूखे से हो गए हैं, बेजान हो गए हैं नीबू उनमें एक बहुत बढ़ी अशाइन लेकर आएगा और जो आप लोग के दिमाग में नीबू सुनते ही डर आगया होगा कि हमारे बाल सफेध हो जाएंगे तो मैं आपको ग्यारंटी देती हूँ नीबू बालों को सफेध नहीं करता अगर उसको आप डारेक्ट यूज करते हैं तो आपके scalp के लिए harmful होता है दई के साथ अगर आप जैसे मैं बता रही हूँ सरीके से इस्तमाल करेंगे तो आपके बाल बिल्कुल भी सफेध नहीं होंगे वलकि जो बाल सफेध हैं वो काले होंगे तीसरा हम इसमें अपना main ingredient आट करने वाले हैं रीठा powder रीठा क्या करता है रीठा आपके बालों के लिए वर्दान है आपके बालों को बहुत जदा भैतर बनाता है रेशमी बनाता है उनमें एक अलग सा ही shine बना जाता है आपके बाल पहले से कहीं जादा सुन्दर दिखने शुरू हो जाएंगे और जो बाल specially आपके बन नहीं रहना वो बनने शुरू हो जाएंगे और साथ में इसमें bacterial विरोधी और fungal विरोधी गुन होते हैं जो बालों को एक अलग ही texture देते हैं जो आप लोग कहते हैं मेरे बालों का volume नहीं रहा पहले दो तरफ मैं बाल पोनी बनाती थी तो इतने heavy पोनी बनती थी और अब जब पोनी बनाती हूँ तो इतनी पतली सी प और आदे घंटे के लिए कम से कम बालों में रखें और नॉर्मल पानी से धोलें आपको इसके बाद शैंपू नहीं करना है आपको हमेशा next day शैंपू करना है इस बात का ध्यान जरूर रखें तभी आपके बालों में ये पाक जो है जो आपने हैर पाक बनाया है ये आपके बालों में असर दिखा पाएगा हफते में कम से कम दो से तीन दफा इसे जरूर लगाएं और जो आपको मैंने कंडिशन बताई है कि सेम दे शैंपू नहीं करना उस चीज को जरूर फॉलो करें और उसके बाल जो आपके बालों बर भैतरी रिजल्ट आएगा तो आपसे रि करें और फिर देखें आपकी आँकों के सामने रिजल्ट होगा यार मुझे कुछ कहने की जरूरत नहीं है आप अपने आपी बाद में खुद बखुद इसको कंटिनू रखना शुरू कर देंगे तो चलिए मिलते हैं ऐसी ही कुछ बहतरीन नेक्स्ट वीडियो में कुछ ल कर दो